Hello everyone, welcome to commerce lectures. I am Neha. आज हम करेंगे class 11 business studies and आज का हमारा चैप्टर है internal trade. तो सबसे पहले हम इसमें सीखने वाले हैं ट्रेड क्या चीज़ होती है। ट्रेड का मतलब है व्यापार, जैसे कि आपको हिंदी में पता ही होगा। Buying and selling of goods and services for earning profit, यानी अगर कोई भी गुड्स और सर्विसेज आप खरीदते हैं या बेचते हैं पैसा कमाने के लिए तो वो कहलाता है ट्रेड। अब देखते हैं internal trade, home trade, inland trade क्या होता है। It refers to buying and selling of goods and services within the geographical limits of a country. यानी अगर आप कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज खरीदते हैं या बेचते हैं और अपनी कंट्री में ही रहकर, कंट्री में ही बेचना, कंट्री में ही खरीदना, तो उस चीज को आप बोलते हैं internal trade. आगे पढ़ते हैं features of internal trade. First feature है buying and selling of goods and services takes place within a country. यानी कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज अगर आप खरीद या बेच रहे हैं अपने देश में ही रहकर, जैसे कि इंडिया में आप रहते हैं तो इंडिया में ही खरीद रहे हैं और बेच रहे हैं, तो वो internal trade होता है। या फिर बोल सकते हैं और फीचर्स में payments are made in home currency only. आप जितना भी पैसे पे करेंगे या पैसा रिसीव करेंगे वो होम करेंसी में करेंगे। जैसे इंडिया की करेंसी है रुपीस, यानी आपको किसी को पैसे देने हैं या कोई आपको पैसे देगा, आप किसी से पैसे लेंगे तो रुपीस में ही लेंगे। No or very few formalities are to be completed by traders. आपको कोई भी फॉर्मेलिटीज या बहुत कम नाम मात्र फॉर्मेलिटीज करनी पड़ती है अगर आप इंडिया में रहकर ट्रेडर बनना चाहते हैं या internal trade स्टार्ट करना चाहते हैं तो। Local modes of transport can be used for goods and services. अगर आप गुड्स एंड सर्विसेज जो है इधर से उधर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो लोकल मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपका छोटा सा बिजनेस है तो बाइक, कार वगैरह आप यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा बड़ा है और सामान जो है एक स्टेट से दूसरे स्टेट तक पहुंचाना है तो आप ट्रक्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं। Local modes of transport use कर सकते हैं। इसी के साथ ये वीडियो खत्म हुआ। Thanks for watching this video. Please like, share and subscribe.